हेलो दोस्तो मैं मोहनिसारियन आप सभी का स्वागत करता हूँ आज के इस वीडियो सेशन में दोस्तो आज के इस वीडियो सेशन में मैं आप सभी से ODL प्रोग्राम के Fresh Admissions के बारे में बाते करूंगा उसके साथ ही मैं आप सभी से ओडियल मतलब open distance learning program के fresh admission की date 15 September 2020 थी और आप सबों को एक बात और ये भी पता होगा कि online re-registration की date भी 15 September 2020 थी बिना किसी late find के तो दोस्तों मैं भी आप लोगों को केवल ये बताना चाह रहा हूँ कि अब जो है इन सभी program के dates को extend कर दिया गया है it means कि odial program मतलब open distance learning program के fresh admission के date को अब 30 September 2020 तक extend कर दिया गया है मतलब अब आप लोग odial program में मतलब open distance learning program में बिना किसी late find के साथ 30 September 2020 तक admission ले सकते हैं दोस्तों उसी के साथ साथ online re-registration मतलब जो बचे पहले से ही इगनू में registered है और फिर re-registration करवाना चाह रहे हैं तो अब जो है वे अपना re-registration 30 September 2020 तक बिना किसी late find के साथ कर सकते हैं और इसके साथ ही वैसे student जो कि online program में इगनू में admission लेना चाह रहे हैं तो अब वे भी अपने अपने online program में admission 30 September 2020 तक बिना किसी late find के ले सकते हैं तो यह सारी बाते कहां लिखी गई है वो मैं आप लोगों को एक बार दिखा देता हूं यहां पर लिखी गई है open distance learning program अब जो है 30 September 2020 तक आप लोगों के admission के लिए है तो अब आप लोग जो है ODL program में बिना किसी find के साथ 30 September 2020 तक admission ले सकते हैं वहीं पर आप लोग यह वाली line देख लेजिए online registration भी अब आप लोग जो है 30 September 2020 तक कर सकते हैं यहां पर लिखा गया online registration for July 2020 session extended till 30 September 2020 without late fee यह वाली line भी आप लोग समझ गया होंगे 30 September 2020 तक री registration आप लोग कर सकते हैं और उसी के नीचे एक line और लिखा गया है वह भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूं online program on offer date extended up to 30 September 2020 it means कि 30 September 2020 तक जो है online program के admission के date को भी consistent कर दिया गया है तो इतने सारी बाते थी दोस्तों जो कि आप लोगों के लिए काफे important थी वो मैंने आप लोगों को बता दिया अब आप लोगों को कोई भी समस्या नहीं होनी चाहिए अब आप लोग सेप्टेमबर तक बिना किसी समस्या के बिना किसी लेट फाइंड के admission और जी रेजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं इस वीडियो सेशन में इतना है दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो सेशन में कुछ नए टॉपिक के साथ तिल देन टाटा बागाए प्रोपिक के बिना किसी लागाए